नमस्कार मैं हूँ अज्वी और आप देख रहे हैं आंग पीए समाचा तो चले शुआत करते हैं आज की बड़ी खबर से आंडी से आम को हुआ नुकसान लेकिन पानी से फल का साइज भी बढ़ेगा बारी सहरों में आम जाना हुआ शुरू लखलों की मंडी में 10 जून के बाद पहुँचेगा आम सनिवार को आई तेज आंधी बारिष से जहां एक और आम के फल गिरने से किसानों को नुकसान हुआ वहीं दूसरा पहलू ये भी है किस पानी से फल के साइज में बड़ोतरी भी होगी दूसरी और अच्छी बात ये भी है कि बागों में आम तूटना शुरू भी हो गया है कोलकाता मुमबवे दिल्ली आम जाने भी लगा है लखनों के फल पट्टी शेतर काकोरी माल मलिहाबाद शेतर में सैनिवार को आई आंधी से आम का फल जमीन पर बिखर गया काकोरी के हल्वा गाउं के खिसान आदित शुकला ने बताए कि आंधी से एक अनुमान के अनुसार इस आम पट्टी में लगबग 25-30 विजदी फल गिरा होगा पहले भी कीड़े से लगने से आम को काफी नुकसान पहुच चुका है इस कारण कह सकते हैं कि पिछले दिनों से आज तक फल का काफी नुकसान हो चुका है हाला कि आदǐते कहते हैं कि अब अच्छी बात ये भी है कि आम बाहर के सहर कोल्गाता दिल्ली आदी शेरों में बेजा जाने लगा है इस कारन से आम की तोड़ाई शbé्षू हो गई है। ट्रक ओ पर आम के पेटियों कलडान शुरू हो गया है। ट्रक निकल रहे हैं आदिते बताते हैं कि बाहर बेजने के लिए फल को थोड़ा कच्छा ही तोड़ लिया जाता है जो दूसरे सेर की मन्नी तक पहुंचते पहुंचते ही पक जाता है मौई केंदिरी औपोष्ण बागवानी संस्थान के प्रधान वेग्यानिक डॉक्टर सुशील कुमार सुकला ने बताए कि आंदी से आम को जो नुकसान तो हो गया लेकिन इस तरह की बरसाथ से फल के साइज में बड़ोतरी भी हो जाती है जिससे दाम अच्छा मिल जाता है लेकिन लगाता है बारिस नहीं होनी चाहिए इसके अलावा उन्होंने बताए कि इसके बाद दूप निकलने से आम पकना शुरू हो जाएगा हाला कि उन्होंने इस बात को भी बताए कि इस पार कीड़े और इस हांधी से आम का नुकसान काफी हो चिका है बस अब कुछ नह हो उन्होंने बताए कि सेहर की मंडी में आम 10 जून के बाद पहुंच जाएगा खबरों में अब तक यह बस अतना ही मिलते हैं फिर ऐसे ही बड़ी खबर के साथ तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए आख पीए समाचार